किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है हमारे YouTube channel D agriculture में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आलू की खेती को लेकर। जब आलू की फसल 40 से 50 दिन की हो जाने के बाद आलू की फसल में कौन से खाद का उपयोग करें। बहुत से किसान भाई आलू की अच्छी पैदावार के लिए अनेक प्रकार के खाद का उपयोग करते हैं, कई प्रकार के स्प्रे भी करते हैं, तो भी पौधे की ग्रोथ नहीं बढ़ पाती है, पौधे का सही तरह से विकास भी नहीं होता है और पौधे का कंद का आकार भी बड़ा नहीं होता है और ज़्यादा संख्या में भी वृद्धि नहीं हो पाती है। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम जब आलू की फसल 40 से 50 दिन की हो जाने के बाद ऐसे खाद के बारे में बात करेंगे। अगर आप इस खाद का उपयोग सही समय पर करते हो तो आलू की पौधे की ग्रोथ भी बढ़ेगी, पौधे का सही तरह से विकास भी होगा, जिससे आलू की फसल से आप ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हो। किसान भाइयों, वीडियो में आखिर तक बने रहिए और आप हमारे YouTube channel पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको खेती से संबंधित व मंडी भाव की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आलू की खेती को लेकर। किसान भाइयों, इस साल आलू की खेती कई क्षेत्रों में अगेती देखने को मिली है और कई क्षेत्रों में आलू की खेती पछेती देखने को मिली है। किसान भाइयों, जब आलू की फसल 40 से 50 दिन की हो जाने के बाद आलू की फसल में कौन से खाद का उपयोग करेगी, पौधे की सही तरह से ग्रोथ भी बढ़े, आलू की संख्या में भी बढ़ोतरी हो, आलू का आकार भी मोटा हो और पौधे का सही तरह से विकास भी हो। आलू की फसल में सही खाद का उपयोग होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप ये कार्य समय पर कर लेते हो और इन बातों का विशेषकर ध्यान रखते हो तो आप आलू से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हो। किसान भाइयों, बात करें जब आलू की फसल 40 से 50 दिन की हो जाने के बाद आलू की फसल में कौन से खाद का उपयोग करें। किसान भाइयों, अगर आपकी आलू की फसल 40 से 50 दिन की हो गई है और आपने अभी तक यूरिया का उपयोग नहीं किया है तो आप यूरिया का उपयोग कर सकते हो। किसान भाइयों, आलू की फसल में यूरिया का उपयोग करने से पौधे की ग्रोथ बढ़ती है, पौधे का आकार भी मोटा होता है, पौधे में पीलापन भी नहीं आता है, पौधे का सही तरह से विकास भी होता है। क्योंकि किसान भाइयों, यूरिया में छियालीस प्रतिशत नाइट्रोजन गैस होती है जो कि पौधे को पोषक तत्वों की पूर्ति करता है, जिससे पौधे का सही तरह से विकास होता है, पौधे की ग्रोथ भी तेज़ी से बढ़ती है। किसान भाइयों, इसके उपयोग की बात करें तो 30 से 35 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से आप यूरिया का उपयोग कर सकते हो। यूरिया के साथ आप सागरिका आती है, किसान भाइयों आप सागरिका का उपयोग भी कर सकते हो। किसान भाइयों, सागरिका का उपयोग करने से पौधे का आकार भी मोटा होता है, पौधे की संख्या में भी काफ़ी बढ़ोतरी होती है, पौधे में पीलापन भी नहीं आता है, पौधे की जड़ें भी ज़्यादा गहराई तक जाती हैं और मजबूत भी रहती हैं। किसान भाइयों, इसका उपयोग आपको लगभग पाँच से सात के जी प्रति एकड़ के हिसाब से सागरिका का उपयोग करना है। किसान भाइयों, जब आलू की फसल 40 से 50 दिन की हो जाने के बाद आपको इन दो खादों का उपयोग करना है। अगर आप ये कार्य समय पर कर लेते हो तो आप आलू से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हो। किसान भाइयों, आलू से ज़्यादा उत्पादन लेने के लिए पौधे का सही तरह से विकास होना बहुत ही ज़रूरी है और आलू का आकार हो, बड़ा होना बहुत ही ज़रूरी है और आलू की संख्या में बढ़ोतरी होना बहुत ही आवश्यक है। किसान भाइयों, अगर आप ये कार्य समय पर कर लेते हो और इन बातों का विशेषकर ध्यान रखते हो तो आप आलू से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हो। किसान भाइयों, यह थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करता हूँ कि जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद है हो तो अपने किसान दोस्तों के साथ शेयर करें।